हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे contents of synthetic vitamins. Synthetic vitamins में ऐसे क्या कंटेंट्स होते हैं जो हमें हमारे लिए हार्मफुल हो सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आ जाता है आपका सिंथेटिक ऑयल। आपको ये नहीं पता, उसकी कोई लेबलिंग नहीं होती, आपको ये नहीं पता उसका सोर्स क्या है, कहाँ से आया है। सोडियम बेंजोएट होता है जिससे शेल्फ लाइफ बढ़ाई जाती है। शेल्फ लाइफ ऐसी शेल्फ लाइफ वो है जिसमें आपके किसी भी विटामिन में एक केमिकल ऐड किया जाता है ताकि वो लंबे समय तक प्रिजर्व रह, रह सके। F D and C yellow, blue and red colours, ये कलर्स इसमें ऐड किए जाते हैं आपके Synthetic vitamins में, और ये कलर्स कार्सिनोजेनिक कोल तार डेरिवेटिव से लिए जाते हैं या ऐसे केमिकल्स से लिए जाते हैं जो कि पोटेंशियली कार्सिनोजेनिक रहते हैं। मैग्नीशियम स्टीरेट की बात करें तो ये सप्लीमेंट में इसलिए ऐड किया जाता है ताकि मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में आसानी हो सके। ये एक बायोफिल्म बना लेता है आपके इंटेस्टाइन में जो आपको digestive problems, digestive issues create कर सकता है। टाइटेनियम डाइऑक्साइड अगर आप देखेंगे आपके vitamins में ऐड की जाती है जो कि already international agency for research on cancer एक possibly carcinogenic to humans classify किया गया है, और एक रिसर्च के अनुसार titanium dioxide respiratory tract cancer rats में कॉज कर चुकी है। कुछ ऐसे supplements भी होते हैं जो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म से बनाए जाते हैं। एक एनिमल स्टडी हुई थी जिसमें ये पाया गया कि जो natural फूड कॉम्प्लेक्स से vitamins बनाए जाते हैं उनका एब्जॉर्प्शन लगभग 2.5 टाइम्स ज़्यादा होता है ब्लड में और 1.5 टाइम्स ज़्यादा रहते हैं हमारे ब्लड में then their synthetic counterparts. Synthetic vitamins को सुपर प्रोसेस्ड किया जाता है, एक बहुत ही ज़्यादा हाई टेम्परेचर्स में एक्सपोज किया जाता है जिसमें आर्टिफिशियल और टॉक्सिक इंग्रेडिएंट्स आपके मिक्स हो जाते हैं, उनमें डाइज हो सकते हैं, प्रिजर्वेटिव्स हो सकते हैं, कोलतार्स हो सकते हैं, sugars, starch and other additives भी हो सकते हैं। जब इसमें आप ये कर सकते हैं कि अगर आप कोई भी विटामिन ब्रांड अपने लिए लेते हैं मार्केट से तो उसकी न्यूट्रिशनल इंफॉर्मेशन ज़रूर पढ़ें। उसमें ये देखें कि उसका सोर्स क्या है, वो फूड से डिराइव्ड है या आर्टिफिशियली मैन्युफैक्चर्ड है। जाहिर है हम अपने अपनी बॉडी को कोई भी आर्टिफिशियली मैन्युफैक्चर्ड अपनी बॉडी को नहीं देना चाहेंगे और जो फूड सोर्स से डिराइव्ड vitamins हैं वही देना चाहेंगे।
एक बात और नोट करने की है कि जब भी एक वर्ड एसीटेट आता है लेवल में, जो फैट सॉल्युबल vitamins हैं आपके ए डी ई एन के, उनके आगे अगर वर्ड एसीटेट लिखा हुआ है तो इसका क्लियर कट मतलब है कि वो सिंथेटिक है। जो natural vitamins एंड मिनरल्स होते हैं वो रियल फूड सोर्स से डिराइव्ड होते हैं, जैसे वेजिटेबल्स हैं, आपके फ्रूट्स हैं, आपके हर्ब्स हैं, सीवीड्स हैं या मैराइन एल्गी हैं, तो आपकी बॉडी को वो हार्म नहीं पहुंचाते। जबकि Synthetic vitamins में क्या होता है कि वो आइसोलेटेड vitamins होते हैं जो लेबोरेटरी में मैन्युफैक्चर्ड किए जाते हैं, उनमें उनके साथ एंटीऑक्सीडेंट्स या फाइटोकेमिकल्स नहीं होते, जिसकी वजह से vitamins अपना काम कर पाते हैं। Natural vitamins में क्या होता है कि जो नेसेसरी एंजाइम्स हैं, जो कि क्योंकि वो फूड सोर्स से डिराइव्ड है तो उसमें एंजाइम्स भी होते हैं जिसकी वजह से vitamins अपना काम कर पाते हैं। Natural फूड्स में क्या होता है कि कभी भी वो हाई पोटेंसी में नहीं मिलते हैं, तो इसलिए नेचुरल फूड सोर्स से जो भी विटामिन डिराइव्ड होता है उससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता या उसके होने के चांसेस बहुत ही मिनिमल होते हैं। So that's all for the day. Thank you so much.